दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें साथी बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें जिससे आने वाली वीडियो की इंफोर्मेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी वो भी मुफ्त में दोस्तों स्वागत हैं आपका हमारे यूटूब चैनल में स्लिम पेट के लिए महिलाओं को सही तरीके से और सही तरह के एक्सराइज करना सरूरी होता है लेग ड्रोप और लेग सर्किल जैसे कुछ ऐसे एक्सराइज है जिनकी मदद से महिलाओं सपाट पेट प्राप्त कर सकती है सपाट पेट यानि की फ्लेट बेली महिलाओं की आकर्शन के साथ साथ स्वास्थी के लिए भी बेहतर होता है पेट पर बहुत अधिक फेट की वज़े से कई तरह के रोग होने की संभावना बढ़ जाती है सपाट पेट बनाने के लिए कई तरीके के एक्सराइज उबलब्द है जिनकी मदद से महिलाओं बहुती जल्दी चर्बी रहीत सपाट पेट पा सकती है नियमित रूप से तथा सही तरीके से किये जाने पर ये व्यायाम महिलाओं के पेट को सपाट स्लेम बना सकते हैं तो चलिए जान लेते हैं इन एक्सराइज के बारे में तथा करने के तरीकों के बारे में नमबर वन दोस्तों, लेक सरकिल पीट के बल पेरों को फैला कर लेट जाएं, बाएं पेर को उपर की तरफ उटाएं, इस अवस्था में 10 से 60 सेकंड के लिए रहें, फिर अपने बाएं पेर को इस तरह गुमाई की, हवा में आधे सरकल का निर्माण हो सरकिल बनाने के सुरुआत में सांस लें और सरकिल बनने के अंत में सांस छोड़ें ये एक्सराइज करते समय शरीर को जितना स्थिर रख सकते हैं रखें एक पेर के 6 सरकिल बनाएं उसके बाद फिर दूसरे पेर का प्रयोग करें इस exercise का प्रभाव पेट की मान स्पेशियों पर पड़ता है जिससे पेट पर जमा अतिरिक्त चर्बी नश्ठ हो जाती है पेट की बल लेड़ जाएं अपने चेहरे और पेरों को जमीन से इस तरह उपर उठाएं की आपका शरीर अंग्रेजी के X अक्सर के समान बन जाएं इस वियायाम का प्रभाव पेट की मान स्पेशियों पर पड़ता है जिससे पेट की चर्वी दूर होती है इस वियायाम को करने के लिए सबसे पहले पीट के बल लेड़ जाएं और पाने पेरों को 90 डिग्री के कोण में उपर उठाएं अब दिरे दिरे पेरों को नीचे लाएं ध्यान रहें कि पेर जमीन को न छूएं हवा में ही रहें ध्यान रहें कि पेरों को नीचे ले जाते समाई आपके पीट का निचला हिसा ना उठाएं इस प्रक्रिया को कम से कम दस बार दोह राएं ये व्यायाम शरीर की अतरिक कैलोरी को नश्ट करता है, पेट की चर्बी भी हटाता है। नियमित रूप से ये व्यायाम करने से पेट से आस्टेर जनक डंग से चर्बी गड़ती है। और आखरिये दोस्तों, क्रंच चॉप एंड क्रंच चॉप त्विस्ट। पेट के बल लेड जाएं तथा अपने पेरों को 90 डिग्री के कोंड पर उपर उठाएं। अपने दोनों हातों की हतेलियों को दूसरे हातों से जोड़कर मुठी बना लें। अपने सीर को पीछे ले जाएं और फिर सांस छोड़ते हुए सीर को अपने पेट की तरफ जुकाते हुए अपने दोनों हातों को अपने पेरों के बीच लें और ये प्रक्रिया दोहराते रहें। इस फियायाम को करने से पेट की मानस्पेशों पर गहरा प्रुभाव पड़ता है तथा पेट की मानस्पेशों में खीचाओ के कारण पेट शलेम होता है सपाड होता है तो दूस्तों यह है कुछ ऐसे序 exercise जो आपको शलेम बना सकते हैं अगर दोस्तों ऐसे आपको इन exercise के बारे में समझ में नहीं आया है तो आप इसका simple नियम Google सर्च करके वीडियो भी देख सकते हैं चानकरी पसंद आई हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें तेने वाद